हलो दोस्तों नमस्कार आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि यूटूब चैनल का नंबर कैसे चेंज कर सकते हैं अगर आपने जब यूटूब चैनल बनाया था तब आपने एक नंबर डाला होगा अपडेट करने के लिए, वेरिफाइ करने के लिए तब आज की वीडियो में आप चाहते हैं वो नंबर चेंज करना तो कैसे चेंज कर सकते हैं आज की वीडियो में आपको वहीं बताने वाला हूँ चलिए वीडियो को सुरू करेंगे उससे पहले दूस्तों आपसे request करना चाहोंगा कि अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया technical वाले बाबा को subscribe कर लो ठीक है अब simple से में क्या करना है यहाँ पर Chrome browser को open कर लेना चलिए हम यहाँ पर Chrome browser को open करेंगे जैसे हमने Chrome browser को open किया आपके सामने कुछ इस प्रकार का interface दिखाया जाएगा अब आपको क्या करना सबसे पहले इसको desktop side पर कर लेना होगा किस पर कर लेना होगा desktop side पर कर लेना हो three dot पर click करेंगे simple से यहाँ पर पहले search करेंगे Gmail ठीक Gmail पर search करने बाद जैसे हम Gmail पर search करेंगे दिन हम three dot पर click करेंगे एक option आपको यहाँ पर दिखाई देगा desktop side Simple इस पर आपको click कर देना होगा जैसे इस पर आप click करेंगे इसको zoom करेंगे जोम करने गवाद email all option दिखाई देगा इस पर आपको click कर देना है अब यहां पर जैसे आप इस पर click करेंगे आपके सामने एक next नया page खुलकर कुछ इस परकार से आ जाएगा अब आपने जिस mail ID से आपने YouTube channel बनाया था वो mail ID आपको यहाँ पर select कर लेनी होगी मैंने इसी mail ID से YouTube channel बनाया था तो मैंने यही mail ID select करके रखे हुई है जैसे आप इस पर click करेंगे click करने बाद नीचे एक option आपको दिखाई देगा manage your Google account simple से आपको क्या करना है manage your Google account पे click कर देना है जैसे आप manage your Google account पे click करते हैं आपके सामने कुछ इस परकार का दिखाई देगा अब यहाँ पर देख सकते हैं एक option आपको दिखाई देगा personal info का simple से personal info पे आप click करेंगे जैसे आप personal info पे click करते हैं नीचे आएंगे और नीचे आएंगे यहाँ पे देख सकते हैं phone number आपको दिखाई दिखाई दे रहे होंगे इसी परकार से आपके phone number आ रहा होगा ठीक यहाँ पे बहुत सारे phone number verified है अब यहाँ पे जो भी number आपने change करना है यहाँ पे ठीक अब यहाँ पे हमने बहुत सारे number verified की हैं को एक करके हटाना है पर यहाँ पे आप देख सकते हैं simple से phone number आपको दिखाई देगा अब यह number आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे एक सामने pencil का icon दिखाई दे रहा होगा simple से pencil वाले icon पे आप click करेंगे जैसे आप pencil वाले icon पे click करते हैं देन आप से password मांगेगा अब आपको क्या करना password डाल देना होगा continue के option पे click करेंगे password आप डाल देंगे चलिए मैं यहाँ पे fingerprint lock किवल लगाऊंगा और मेरा यहाँ पे open हो जाएगा ठीक जैसे मैंने fingerprint lock लगाए मेरा यहाँ पे देख सकते हैं open हो चुकी mail ID अब यहाँ पे pencil वाले icon पे आपको click कर देना जैसे आप pencil वाले icon पे click करेंगे यहाँ पे एक option आपको दिखाई देगा update number का समझो मारी बात को यहाँ पे कौन सा option दिखाई देगा update number का update number वाले option पे click करेंगे अब यहाँ पे देख सकते हैं कौन सा number आप लेना चाहते हैं वो number आपको select कर लेना होगा then आप जिसे मैं यह number चाहिए मैंने यह number select कर लिया then मैं select वाले option पे click करके number को select कर लूँगा अब यहाँ पे देख सकते हैं तो यहाँ पर नंबर चेंज कर दिया, इस परकार से आप अपने नंबर चेंज कर सकते हैं, वीडियो कैसी लगी, कमेंट करके जरूर बताईएगा, मिलते हैं इस वीडियो में नई जानकाई साथ, तब तक लिए दोस्तों, जै हिंद, जै भारत, बाई बाई, लव्यो लुट पर पमले.